हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम 101 pool rummy खेलेंगे गाइस। तो गाइस हम यहाँ पचास रुपये की 101 pool rummy का मैच स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो गाइस हमें 101 पोल पे यस करेंगे। यस करने के बाद गाइस हमारा कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इसको जूम करने पे आपको पता चल जाएगा कि गाइस छः बंदे खेलते हैं। 101 पोल वो होता है जिसके अंदर आपको सबसे कम पॉइंट रखने होते हैं हर मैच के अंदर। तो गाइज़ ये पूरी तरीके से पॉइंट पे निर्भर होता है। तो गाइज़ आपको ये वीडियो एंड तक देखना, 101 पोल खेलना सीख जाओगे, इसमें विनिंग करना सीख जाओगे, इसका सारा सिस्टम समझ लोगे। तो गाइज़ सबसे पहले हमें इसमें ये डिसाइड करना होता है कि हमारे पास पत्ते कितने अच्छे आए हैं, क्योंकि गाइज़ आप इसमें बीच में मिडिल ड्रॉप नहीं कर सकते हो और करते भी हो तो बहुत ज़्यादा माइनस हो जाता है। तो गाइज़ आपको ओपनिंग में ही ड्रॉप करना चाहिए था। तो गाइज़ हमें यहाँ पर हम गुलाम फेंक देंगे जो कि वेस्टेज है, और हमारे पास दो जोकर है गाइज़, तो हम इस मैच को ज़रूर खेलेंगे क्योंकि ये मैच हमें लग रहा है कि हम जीत सकते हैं। तो गाइज़ हमारा ओपोनेंट भी सारे, हमें इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आपको सबसे पहले पत्ते देखते ही सोच लेना है कि या ये मैच आपको खेलना है या नहीं खेलना है। और गाइज़ आपका एक ही टारगेट होना चाहिए कि आप जब भी मैच हारो तो कम से कम पॉइंट से हारो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आप सेट कवर कर लो तो बेटर है, वरना आप ड्रॉप कर दो, 20 पॉइंट माइनस होगा। और जिसका पहले 101 पोल में मतलब 101 पॉइंट जिसका होता जाएगा वो इस गेम से एग्जिट होता जाएगा, मतलब वो उस गेम से निकल जाएगा। एलिमेंट एलिमिन तो इस तरीके से इस चीज़ का ध्यान रखते रह, रखना चाहिए आपको कि आप भी 101 तक नहीं पहुंचना है, उससे जित जब तक आप नीचे हो तब तक आप खेल रहे हो, वरना आप आगे आउट हो जाओगे उस मैच से। तो गाइज़ यहाँ आप देख लो हमारा नेसला देसला गुलाम का अगर हमारा सेट बन चुका है, सीक्वेंस बन चुका है, इक्का बादशाह और एक जोकर है तो वो भी सेट हमारा कंप्लीट है। सत्ती अट्ठी का काम जोकर ने किया, नेसला देसला हमारा सेट कंप्लीट है। तो गाइज़ अब यहाँ पर आप देख लो बादशाह है हमारे पास, इसका मतलब हमारे बारह पॉइंट वो हो गए, बारह पॉइंट तेरह पॉइंट बादशाह तक हो गए। उसके बाद में तो हमें तीन बादशाह मिल चुके हैं, तो यहाँ छग्गी को रखेंगे गाइज़, छग्गी को गिरा देंगे, हमें नहीं चाहिए तो। तो गाइज़ हमने छग्गी को उठाया और यहाँ पर हम छग्गी को गिरा देंगे। अब गाइज़ यहाँ देख लो, पंजी छग्गी का काम जोकर ने किया, सत्ती सेट कंप्लीट, नेसला देसला गुलाम का काम जोकर ने किया, बादशाह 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 कंप्लीट सेट। उसके बाद नेसला देसला गुलाम हमारा प्योर सीक्वेंस। और जो इक्का है गाइज इसके कोई भी पॉइंट माइनस नहीं होते हैं, इस चीज़ का आप 101 पोल में ध्यान रखिएगा। फिर भी आपको इक्के को भी गिराना है और आपको ये मैच जीतना है गाइज। तो देखते हैं हम इस मैच को कितनी देर में जीत पाते हैं। और गाइज़ इसके अंदर बैक टू बैक राउंड होते हैं, और जहाँ तक मेरा मानना है गाइज़ इसमें पाँच से छः राउंड में विनिंग डिसाइड हो जाती है। और जो बंदा एक बंदा इसको जीतता है उसकी एंट्री पचास रुपये होती है, और अगर विनिंग हो जाती है तो दो सौ बावन रुपये उसको मिलते हैं, मतलब कुछ तीस चालीस रुपये कमीशन भी लगता है।
जो कि आप तीन सौ रुपये टोटल लगते हैं सभी बंदों के, उसमें से पाँच सौ बावन रुपये जो विन हो जाता है उसको दे दिए जाते हैं कंपनी के द्वारा। तो गाइज़ देखते हैं क्या गिराता है। गाइज़ हमें बेगम चाहिए थी, हम यहाँ लगा देंगे और इक्के को ले जाकर हम शो पे क्लिक कर देंगे। तो गाइज़ यहाँ देख लो हमारे पूरे के पूरे सीक्वेंस एकदम बढ़िया तरीके से तैयार है। तो अब यहाँ देखोगे गाइज़ ये जो पॉइंट माइनस हुए हैं, जैसे इसके 25 पॉइंट माइनस हुए हैं, उसके 6 पॉइंट माइनस हुए हैं, इसके 9 पॉइंट, तो ये पॉइंट उनके अंदर ऐड हो जाएंगे और जिसके एक वन ज़ीरो वन पॉइंट होते जाएंगे, एक सौ एक पॉइंट से ऊपर जैसे ही कोई भी बंदा निकला वो आउट हो जाएगा। इस पोल का मतलब ये होता है। तो अब देखना गाइज नेक्स्ट मैच स्टार्ट हो चुका है। तो आपको इसमें यही पेशेंस रखना है एंड तक, आपको सारे के सारे मैचेस में ध्यान रखना है। अगर आपके पास अच्छे पत्ते नहीं है, जैसे कि इस मैच में मेरे पास अच्छे पत्ते नहीं है गाइज, ये मैंने ड्रॉप कर दिया, मेरे 20 पॉइंट माइनस हुए हैं पर मैंने इस मैच को ड्रॉप कर दिया। तो आपको ये चीज़ ऑलवेज सोचते रहना चाहिए। इसके बाद हम नेक्स्ट मैच पे चलते हैं। तो आप देख लो यहाँ पर जो जो जिस जिस बंदे के पास अच्छे पत्ते नहीं हैं वो सारे के सारे ड्रॉप कर देंगे, जिनके पास अच्छे पत्ते हैं वो ही खेलेंगे। तो गाइज इस तरीके से सबके पॉइंट इक्वली होते जाएंगे। अब मैं आपको नेक्स्ट मैच पे लेके चलता हूँ। तो गाइज़ अभी यहाँ पर शो होने ही वाला है। तो गाइज़ देखते हैं कौन जीतता है इसमें। तो आप देख सकते हो सबके पॉइंट सबके सामने हैं। तो ये शो हो गया है गाइज़, और यहाँ हमने ड्रॉप किया था, हमारे 20 पॉइंट माइनस हुए थे, और यहाँ सबका जो स्कोर है वो आ जाएगा गाइज़। तो इसमें अभी आपको मैं दिखा दूंगा कौन फर्स्ट पे चल रहा है गाइज़। तो इनमें जिसके सबसे कम पॉइंट है वो उसके जीतने के चांसेस सबसे ज़्यादा है, जो कि है शशि एंड में जो हमारे साइड में बैठा हुआ है। तो गाइज़ अब इस मैच में भी आप देख लो हमारे पास अच्छे पत्ते नहीं है, हमने फिर से ड्रॉप कर दिया। तो गाइज़ ये ड्रॉप वाली स्किल आपको याद रखनी है। तो गाइज़ इस मैच को भी स्किप करते हैं और आगे लेते हैं इस मैच को। तो गाइज़ ये मैच भी एंड तक आ चुका है, अब हमें पता चल जाएगा कि कौन जीतने वाला है गाइज़। तो अभी इसने बादशाह जैसे ही उठाया और उठाने के बाद गाइज़ इसने फिर से शो कर दिया है गाइज़। तो अभी अभी आप यहाँ पॉइंट देख सकते हो, किसी के 60 पॉइंट हो चुके हैं जो सबसे लॉस में चल रहा है, और गाइज़ यहाँ पर शशि के फिर भी 9 पॉइंट है। तो गाइज़ आप ये समझ सकते हो इसमें थोड़ा बहुत किस्मत पे भी होता है गाइज़। तो इसीलिए मैं आपको 101 पोल खेलने के लिए नहीं बोलता हूँ, रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है इसके अंदर किस्मत भी होती है। क्योंकि आप देख लो वहाँ शशि के पास हर बार अच्छे पत्ते आ रहे थे, इस बार उसने ड्रॉप कर दिया है गाइज़। इस मैच को हम पूरा खेलेंगे क्योंकि आपको दिख रहा होगा हमारे पास जोकर भी है और अच्छे खासे सेट भी हैं। तो गाइज़ जब आपके पास अच्छे पत्ते हैं तब आप मैच खेलो, ये मैंने पहले ही बोला है आपको। तो यहाँ हमारे 40 पॉइंट हो चुके हैं, ऊपर 55 पॉइंट निर्मल के हो चुके हैं, रविंद्रा के 49 पॉइंट हो चुके हैं, और ये रमा राव के हो चुके हैं 46 पॉइंट, और एम मुझे के हो गए हैं 60 पॉइंट। तो इसमें गाइज सबसे पीछे चल, सबसे आगे चल रहा है शशि और सेकंड पे चल रहे हैं हम। तो गाइज हमें बेगम मिल चुकी है, हम इसको रख लेंगे क्योंकि 2-3 बेगम आई तो हमारा सेट कंप्लीट हो जाएगा इसलिए। तो गाइज इसमें फ्यूचर के बारे में सोच के खेलोगे तो हमेशा प्रॉफिट में रहोगे, इस चीज़ का ऑलवेज ध्यान रखिएगा।
और क्योंकि मैंने कई बार देखा है ये चीज़, आप फ्यूचर के बारे में नहीं सोचे, सोचते हो, आप कुछ भी उठ, उठाते जाते हो, फिर जब वो पत्ता जो हमें चाहिए होता है वो आ भी जाता है तो हम कुछ नहीं कर पाते। तो गाइज़ इसकी सबसे बड़ी जो खासियत है वो यही है कि आपको इसमें पूरा का पूरा दिमाग लगा के खेलना होगा। तो गाइज़ देखते हैं रविंद्रा और अब हमारे बीच में मैच रहा है गाइज़, तो कौन जीतता है ये भी बहुत बड़ी बात है। तो पंजी गिराई है उसने, हम उठा लेंगे गाइज़, इसको यहाँ लगा देंगे। और जो वेस्टेज पत्ता है हमारे पास तो दुग्गी यहाँ रख देंगे गाइज़ और इस पत्ते को फेंक देंगे क्योंकि बड़ा पत्ता है गाइज़। और मैंने आपको बोला है जितना हो सके उतने छोटे पत्ते रखो अपने पास, तो उससे फ़ायदा होता है। तो गाइज़ यहाँ बेगम गिराई गई है, हमें नहीं चाहिए, नया पत्ता उठाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पर हमने इक्का गिरा दिया है। अब गाइज़ हमें यही देखना है कि ये मैच में हम कितना कम पॉइंट से लॉस हो। तो गाइज़ इसी चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और 201 पोल हो या 101 पोल हो आपको। तो गाइज़ रविंदर ने यहाँ शो कर दिया है गाइज़। तो यहाँ आप देखोगे हमारा सिक्स सेवन मतलब तेरह पॉइंट। तो गाइज़ देख लो आप, हमारा तेरह पॉइंट का लॉस हुआ है ओनली। अब यहाँ पर गाइज़ आप सबके पॉइंट देख सकते हो, जैसे किसी के अस्सी है तो किसी के सिक्सटी सिक्स है, किसी के फिफ्टी फाइव है। तो गाइज़ यहाँ हमारे फिर भी ठीक है अभी तक। तो गाइज़ अब हमारे पास में जोकर आ चुका है। तो गाइज़ ये हमारे सेट सीक्वेंस बन चुके हैं। अब हम यहाँ पर जो वेस्टेज पत्ते हैं उनको गिरा देंगे। तो गाइज़ ड्रॉप हुआ। अभी गाइज़ निर्मल की आई है पारी। तो कभी-कभी क्या होता है कि गाइज़ अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट होने वाला है, जो आप सोच नहीं पाओगे कि ये क्या हुआ। इसने एक पत्ता उठाया और ये गाइस सो सो हो गया। तो कभी-कभी क्या है ना कि ये गेम हमारे साथ गेम खेल जाता है। तो अब यहाँ शो हो चुका है। तो गाइज़ अब हम कितना ही कोशिश करें, तो यहाँ देख लो एक बंदा तो लॉस्ट हो ही चुका है, 120 पॉइंट हो चुके हैं, वो तो आउट हो चुका है, पाँच बंदे बचे हैं। अब यहाँ पर फिर से हमने शॉर्ट किया। यहाँ गाइज़ आप अपना अपने मेरे पत्ते देख सकते हो किस तरीके से मुझे मिले हैं। तो अब मुझे ये मैच नहीं खेलना चाहिए, आपको लग भी रहा होगा नहीं खेलना चाहिए, पर मेरे 76 पॉइंट है। अगर मैं इस मैच को नहीं भी खेलता हूँ तब भी मैं काफ़ी ज़्यादा माइनस हो जाऊँगा, ये मुझे पता है इस चीज़ का। तो गाइज़ अब यहाँ पर इसने तो कर दिया ड्रॉप, इसके रामा राव ने पत्ता उठाया है क्योंकि 86 से अगर ड्रॉप भी करे तो लॉस हो जाएगा। हम नया पत्ता उठाएंगे या ड्रॉप करें, अब हमारे सामने ये सिचुएशन है, फिर भी हम नया पत्ता उठाएंगे। गाइस छग्गी मिल चुकी है, अब एक जो वेस्टेज बादशाह है उसको गिरा देंगे। पंजी छग्गी सत्ती हमारा सीक्वेंस बन चुका है कंप्लीट। अब गाइस यहाँ सासी जो यहाँ जीतने के सबसे ज़्यादा चांस है वो शशि के हैं गाइस, क्योंकि 55 पॉइंट है उसके बस, बाकी सबके 86, 69, 76 इस तरीके से पॉइंट है गाइस। तो उनके पास तो ऑप्शन भी नहीं है ड्रॉप करने का। तो गाइस यहाँ देखना होगा कि क्या होता है।
तो यहाँ रमा राव क्या गिराता है उस पर ध्यान रखेंगे और जितना हो सके हम कम से कम पॉइंट रखेंगे तो उसके लिए हमने ये देसला भी गिरा दी। तो ये जो सिस्टम है ना, ये ये काम करना चाहिए ऑलवेज़। अगर ये सिस्टम सही तरीके से काम नहीं करेगा तो हमारा लॉस हो जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और इसमें मैंने आपको पहले ही बताया है कि कम से कम हमें पाँच से सात मैचेस खेलने पड़ेंगे, तभी हम विन हो पाएँगे। तो गाइज़ यहाँ देख लो हमारा सीक्वेंस बन चुका है, यहाँ नेसला गिरा देंगे हम। तो पंजी छग्गी सत्ती, तिग्गी चौगी, पंजी छग्गी तो हमारा एक दो प्योर सीक्वेंसेस बन चुके हैं। और अब देखते हैं आगे क्या मिलता है हमें। तो गाइज़ हमें पंजी भी मिल चुकी है तो इसको हम रख लेंगे और यहाँ पर बेगम को गिराएंगे क्योंकि हमें कम से कम पॉइंट से लॉस करना है। और pool rummy खेलते हैं, हमें पॉइंट का ही ध्यान रखना होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि कम से कम पॉइंट से अपना लॉस होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा पॉइंट से होगा तो हमारा बहुत नुकसान हो जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर हमने चौगी मिल गई, हम रख लेंगे और बेगम गिरा देंगे, क्योंकि गाइज़ हमारा बस वही मेथड है कि हमें कम से कम पॉइंट रखने हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा उन्हें पत्ता उठाया और गाइज़ उसने छग्गी गिराई है। हम नया पत्ता उठाएंगे गाइज़, तो हमें इक्का मिला है, इक्का हम गिरा देंगे क्योंकि हमें नहीं चाहिए, तो हम इसको रखने का कोई फ़ायदा नहीं है गाइज़। तो हमने इसको गिरा दिया। तो इसको गिराते ही शशि ने उठा लिया एक पत्ता और आई थिंक शो हो चुका है गाइज़, वैलिड शो हो चुका है। तो गाइज़ यहाँ पर क्या होता है कि कभी-कभी गेम भी हमारा साथ देता है, जैसा कि अभी आपको दिखाई देगा कि क्या होता है, कभी-कभी इसके अंदर ग्लिच हो जाता है, जिसे हम ग्लिच बोल सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर हमारा लॉस कुछ ज़्यादा होना चाहिए था, पर हमारा तेरह पॉइंट का लॉस हुआ है ओनली, जो कि पाँच पाँच और तीन का हुआ है। तो गाइज़ यहाँ हमारा कुछ फ़ायदा हो गया। तो ये ग्लिच काफ़ी सारों के साथ हो जाता है कभी-कभी। तो मैं तो यही चाहूँगा कंपनी को ये ग्लिच का सुधार करना चाहिए, क्योंकि कई बार <laughs> कई बंदे बड़ा बड़ा मैचेस हार जाते हैं। तो गाइज़ चौगी मिली है, हम उठा लेते हैं इसको। और यहाँ पर हमने एक चौकी गिरा दी जो कि वेस्टेज थी। अब गाइज़ यहाँ पर आप देखो इस कंडीशन में हमारे हैं 89 पॉइंट्स, शशि के 55 पॉइंट्स, रविंद्रा के है 89 पॉइंट्स, निर्मल के है 75 पॉइंट, रमा राव के है 95 पॉइंट। तो यहाँ पर मैं, रविंद्रा और रमा राव तो बिल्कुल भी इस मैच को यहाँ पर ड्रॉप नहीं कर सकते, क्योंकि हम जैसे ही ड्रॉप करेंगे हमारे 101 से ज़्यादा पॉइंट हो जाएंगे और हम इजी वे से हार जाएंगे। तो यहाँ हम तो कुछ कर नहीं सकते गाइस। तो हमारा तो यही है कि हमें कुछ भी करके इस मैच को खेलना है और जीतना है, या फिर जितना हो सके उतना कम लॉस करना है। तो गाइज़ यहाँ पर हम यही कोशिश करेंगे कि हम कम से कम लॉस कर पाएँ। तो गाइज़ हमने बेगम उठा लिया था, अब हम इस इक्के को गिरा देते हैं। तो गाइज़ इस मैच में हमारा पूरा फोकस यही होगा कि हम या तो दो पॉइंट, चार पॉइंट या छः पॉइंट या दस पॉइंट से नीचे नीचे में हमें कवर करना है, हमें सौ पॉइंट से नीचे रखना है अपना गेम, वरना हम नेक्स्ट राउंड नहीं खेल पाएंगे। तो हमें उसी चीज़ को ध्यान में रखना है और उसी तरीके के पत्ते हमें उठाने चाहिए। तो गाइज़ देखते हैं रमा राम हमें क्या गिराता है।
तो गाइज़ इसने हमें गुलाम दिया, हमें नहीं चाहिए, चौकी हम रख लेंगे गाइज़। तो यहाँ चौकी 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 का बन चुका है। अब गाइज़ यहाँ पर मैंने पहले ही बताया आपको, हमें सबसे बड़े पत्ते सारे गिराने हैं। तो गाइज़ हम यहाँ बड़े पत्ते गिराना स्टार्ट कर देंगे। तो हमने गुलाम गिरा दिया। तो इसमें यही होता है कि आपको सब बड़े बड़े पत्ते गिरा देने चाहिए, जितना हो सके उतने छोटे पत्ते रखो, तब 101 पोल में जीत पाओगे। और वैसे तो मैं इसको किस्मत का गेम बोलता हूँ, तो प्लीज़ pool rummy मत खेला करो, होता तो किस्मत का गेम है, पर मैं फिर भी आपको दिखा देना चाहता हूँ कि इसके अंदर किस तरीके से विनिंग होती है पूरी तरीके से। और इसको देखने के बाद शायद आपको 101 पोल का सारा सिस्टम समझ आ जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा पेशेंस का गेम यही है। तो यहाँ छग्गी सत्ती अट्ठे हमारा हो चुका है, हमने नेस्ला गिरा दी। अब गाइज़ यहाँ पर आप देख लो हमारा किस तरीके से पूरा चल रहा है, एक बिल्कुल सिस्टमेटिक चल रहा है गेम। तो यहाँ देखेंगे रविंद्रा ने पत्ता उठाया है गाइज़, अब वो क्या गिराता है, उसने ये गिराया है, बेगम गिराई है गाइज़, जिसे हम क्वीन भी बोलते हैं। तो गाइज़ देखते हैं निर्मल क्या गिराता है। तो रमा राव तो आउट हो ही चुका है गाइज़, वो एग्ज़िट हो चुका है। इसके बाद में दो बंदे और एग्ज़िट हो चुके हैं। अब यहाँ पर हमने, हमें जोकर मिल गया, पंजी छग्गी सत्ती जोकर लगाया। अब गाइज़ एक पत्ता यहाँ जो वेस्टेज हमें लग रहा है वो गिरा देंगे, और गाइज़ हमारा ओनली दो पॉइंट का लॉस होगा, जैसा कि आपको दिख भी रहा होगा। तो यहाँ पर अब जो इम्पोर्टेंट चीज़, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहीं देखने को मिलेगी गाइज़, हमने ये दुग्गी गिराई है और ये ड्रॉप हो चुका है शशि। उसके बाद रविंद्रा, तो रविंद्रा ने पत्ता उठाया है गाइज़, देखते हैं क्या है, बादशाह गिराया है उसने। यहाँ निर्मल जो है उस वो क्या गिराता है गाइज़ देखते हैं। तो उसने यहाँ पर सत्ती गिराई है, नहीं चाहिए हमें, नया पत्ता उठाएंगे गाइज़। तो देखते हैं क्या मिलता है। तो अट्ठी मिली है, नहीं चाहिए, हम गिरा देंगे इसको, क्योंकि गाइज़ हमारा दो पॉइंट का लॉस हो रहा है। इसका मतलब हम 89 से 91 पे चले जाएंगे, फिर भी 101 पोल में अभी तक टिके रहेंगे एंड तक। और गाइज़ ये गेम है टिकने का, इसको आप टेस्ट भी बोल सकते हो, क्योंकि टेस्ट में जितना टिकोगे उतने रन बनेंगे आपके। तो इसमें भी वही सिस्टम है गाइज़, जितना टिकोगे उतना आपको फ़ायदा मिलेगा। तो देखते हैं क्या मिलता है। तो अब यहाँ रविंद्रा उठाएगा पत्ता, तो देखते हैं क्या उठाता है वो। बादशाह गिराया है उसने, उसके बाद निर्मल गिराएगा पत्ता। तो इसमें जिसके पास मौका होता है वो ड्रॉप करके दूर हो जाता है, जैसे शशि हुआ है गाइस, तो वो भी एक अच्छी बात है ड्रॉप होके दूर होने की। तो यहाँ पंजी मिली है हमें, नहीं चाहिए, नया पत्ता उठाएंगे गाइस। तो सत्ती, फिर से सत्ती मिली है हमें, नहीं चाहिए, हम गिरा देंगे। तो सत्ती हमने गिरा दी फिर से। तो गाइज़ यहाँ पर हमने एक गलती और भी की थी, हमें सत्ती सत्ती से बनाना चाहिए था, क्योंकि सत्ती आने के चांसेस ज़्यादा थे।
तो हमें उस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए था, पर हमने नहीं रखा। इक्का मिला है गाइज़, इसको भी हम गिरा देंगे। तो यहाँ हमारे साथ कुछ गलत हो सीन हो रहा था, क्योंकि हमें जो पता चाहिए था वो हमें नहीं मिल रहा था। तो देसला गिराई है इसने, इसने उठा लिया निर्मल ने। और गाइज़ यहाँ देखेंगे हम कि होता है। और अदर रमी एप्लीकेशन भी काफ़ी हमें बुलाती है मैसेज कर करके खेलने के लिए, जैसा कि मैसेज आ ही रहा है। तो यहाँ सबमिट करेंगे गाइज़। तो आप देखो हमारा दो का स्कोर हुआ है गाइज़। और यहाँ स्प्लिट का ऑप्शन है, तो हम स्प्लिट पे ओके क्लिक करेंगे गाइज़। तो हमने स्प्लिट पे जैसे ही क्लिक किया, कॉन्ग्रेचुलेशंस you have win सत्तर। तो गाइज़ वो पैसा आपस में बांट लिया हमने और हम बीस रुपये जीत चुके हैं इस मैच से। तो आप भी जीत सकते हो। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।